Hello and welcome back. आज हम एक एकांकी का आस्वादन करेंगे। एकांकी क्या होता है? एक अंक वाला नाटक, या फिर हम उसे वन एक्ट प्ले कहते हैं। Ramkumar Verma जी की एकांकी है, नाम है Champak. अब एकांकी है तो रंगमंच होगा, कुछ पात्र होंगे जैसे नाटक का होता है। तो देखते हैं रंगमंच आपको क्या कल्पना करना है। देखिए, समय सात बजे प्रभात, एक साफ सुथरा कमरा, अनेक स्थानों पर सुंदर चित्र लगे हैं। एक अलमारी में कुछ पुस्तकें सजी हुई हैं। कमरे के बीच में एक बड़ा सा कालीन बिछा हुआ है, कालीन यानी एक बड़ा सा कारपेट, जिससे कमरे की शोभा और भी बढ़ गई है। एक और छोटी टेबल है जिस पर ताज़े फूलों का गुलदस्ता रखा हुआ है। एक छोटा सा टेबल है, उसमें एक फ्लावर वेस है जिसमें फ्रेश फ्लावर्स रखे हुए हैं। तो देखिए, एक साफ सुथरा कमरा है और बीच में एक बड़ा सा कारपेट है, छोटा टेबल है। जो वस्तुएं वहाँ है उनसे यह प्रकट होता है कि इस कमरे में रहने वाला कवि हृदय अवश्य है। सभी वस्तुओं की रूपरेखा में सजावट है। खिड़की से पूर्वी आकाश दिखाई पड़ता है जिसमें सुनहले बादल छाए हुए हैं। कमरे को जैसे वसंत आकर चूम गया है। एकदम सुंदर सा साफ सुथरा कमरा है। ऐसा लगता है कि वसंत आकर उस कमरे को चूम गया हो। कमरे में दाहिनी ओर कुर्सी पर एक युवक बैठा है। तो जैसे स्टेज आपको कल्पना करना है, इमेजिन करना है, स्टेज क्या है, एक अच्छा सा साफ सुथरा कमरा है, फ्रेश फ्लावर्स रखे हुए हैं, बीच में कारपेट है और राइट साइड में कुर्सी पर एक युवक बैठा हुआ है। उसका नाम है किशोर। तो हमारे एकांकी का प्रमुख पात्र है किशोर। आयु लगभग तीस वर्ष है। वस्त्रों में स्वच्छता और सुरुचि है। आंखों में गांभीर्य, बाल बड़े-बड़े घुंघराले हैं। तो ये जो युवा है किशोर, तीस साल का है और उसके समीप टेबल पर एक छोटा सा कुत्ता बैठा हुआ है और उसके पास ही एक छोटा सा कुत्ता बैठा है। उसके बड़े-बड़े बाल हैं, माथे पर सफ़ेद चिन्ह है। किशोर बड़े प्रेम से कुत्ते पर हाथ फेर कर कहता है जैसे वो स्वप्न में मग्न हो। तो ओपनिंग सीन में क्या है, एक करीब तीस साल का युवा है, किशोर है उसका नाम, वो वहाँ बैठा हुआ है एक साफ सुथरे कमरे में जहाँ फ्रेश फ्लावर्स सजे हुए हैं और पास में ही टेबल में एक छोटा सा प्यारा सा कुत्ता है।
और किशोर कह रहा है, Champak एक बार तुम्हें देख लेता हूँ तो जान पड़ता है प्रभात का नन्हा सा बादल आंखों में झूम गया है। यह देखो तुम्हारे कान जैसे रेशम के दो टुकड़े ईश्वर ने तुम्हारे सिर के समीप गूंथ दिए हैं। तुम्हारी कोमल पूंछ इंद्रधनुष के समान झुकी हुई है और तुम्हारी आंखें, क्यों मेरी बोली समझता है Champak? अब देखिए वो कुत्ते से बात कर रहा है किशोर कि कुत्ता काफ़ी सुंदर है और उसका शरीर काफ़ी कोमल है, रेशम के टुकड़े जैसे हैं उसके कान और उसकी कोमल पूंछ की कल्पना इंद्रधनुष के समान किशोर करता है। और वो रुक कर कहता है, लोग कहते हैं कि मैं कवि हूँ, पर मेरी कविता तुम्हारे सुनहले बालों के कारण ही सुनहली है। लोग कहते हैं कि मैं कवि हूँ, तो उसके इस कथन से हमें पता चलता है कि वो एक कवि है। वो Champak को गोद में रखता है। उस दिन तुम्हें देखकर एक कविता लिखी थी। वो कुत्ते के प्रति काफ़ी प्रभावित है। कुत्ते पर उसने एक सुंदर सी कविता भी लिख डाली। रेशम सी इस केश राशि में उलझा रहे मधुर जीवन, मेरे मन में यह तन हो, इस तन में ही हो मेरा मन। अब कुत्ते के प्रति वो इतने आकर्षित हैं वो कवि कि वो एक प्यारी सी कविता कुत्ते के ऊपर लिख डालते हैं। इस तन में ही हो मेरा मन। अचानक बाहर किसी के आने का शब्द होता है। कौन? तो किशोर तीव्र स्वर में पूछता है, कौन? महाशय जी, मैं आ सकती हूँ? तो वहाँ से एक स्वर आता है, एक युवती का स्वर आता है। क्या कहती है वो? महाशय जी, मैं आ सकती हूँ? तो किशोर स्वगत कहता है, स्वगत यानी अपने आप से ही कहता है, किसी रमणी का कोमल कंठ स्वर, आइए। अब किशोर को पता चल जाता है किसी युवती का, किसी रमणी का स्वर है, तो वो कहता है आइए। तो एक नहीं दो युवतियां प्रवेश करती हैं। दोनों लगभग एक ही वय की हैं, वय यानी उम्र 25 वर्ष की हैं। एक अधिक कीमती वस्त्र पहने हुए है, रेशमी साड़ी से कोमल शरीर सजा हुआ है। उसकी मुद्रा से ज्ञात होता है कि वह एक संभ्रांत परिवार की महिला है। तो दो युवतियां इस कमरे में प्रवेश करती हैं। तो किशोर उनका स्वागत करता है और ये जो दो युवतियां हैं दोनों करीब 25 साल की हैं, लेकिन एक काफ़ी संभ्रांत परिवार की महिला लगती है, यानी एक थोड़ी वेल ड्रेस्ड है। उसका नाम क्या है? शकुंतला। उसके हाथ में एक समाचार पत्र है। दूसरी युवती उसकी सेविका मालूम पड़ती है और ऐसा लगता है मानो दूसरी उसकी सेविका है।
वह साधारण वस्त्र पहने हुए है, सदैव अपनी स्वामिनी का रुख देखकर बातें करती है। और वो जो सेविका जो है, जो साथ आई थी शकुंतला की, वो हमेशा अपने स्वामिनी के विचारों से मेल मिलाकर ही बात करती है। उसके आते ही किशोर खुश हो जाता है। सेविका का नाम है मालती। अब देखिए, शकुंतला और मालती किशोर के कमरे में प्रवेश करते हैं। शकुंतला उसके वस्त्र धारण से लगता है कि वो एक संभ्रांत परिवार की युवती है और मालती ने साधारण वस्त्र पहन रखा है और दोनों 25 साल की लगती हैं और मालती उसकी सेविका है। शकुंतला जिज्ञासा की दृष्टि से पूछती है, आप ही का नाम किशोर है? तो किशोर कहता है, जी हाँ, वही जिनकी कविताएं रसाल वन में निकला करती हैं। हाँ वही जिनकी Champak शीर्षक कविता ने हिंदी संसार में हलचल मचा दी है। अब शकुंतला कहती है, आप वही किशोर हैं क्या जिनकी Champak शीर्षक कविता ने हिंदी साहित्य जगत में हलचल मचा दी है? तो किशोर मुस्कुराकर कहता है, इस प्रशंसा के लिए धन्यवाद, मैं वही किशोर हूँ। आपने इस समाचार पत्र में सूचना प्रकाशित की है कि आप एक सुंदर कुत्ता बेचना चाहते हैं, क्या वह यही है? अब मालती पूछती है, जो सेविका है, तो कुत्ता वहीं बैठा हुआ है कमरे में। तो शकुंतला पूछती है, आपने समाचार पत्र में एक यूँ दिया था समाचार कि आप एक कुत्ता बेचना चाहते हैं। कुत्ते की ओर संकेत करते हुए, हाँ वह यही है। क्यों, क्या मैं जान सकती हूँ कि आप इसे क्यों बेचना चाहते हैं? अब शकुंतला पूछती है, आप इसे भला क्यों बेचना चाहते हैं? इसकी एक लंबी कहानी है, उसे पूछने की आवश्यकता नहीं। यदि आप इसे खरीदना चाहती हैं तो यह आपकी सेवा में उपस्थित है, लीजिए। अब देखिए, किशोर गहरी सांस लेकर कहता है, देखिए इसकी एक लंबी कहानी है, उसे पूछने की आवश्यकता नहीं। आप अगर कुत्ता खरीदने आए हैं तो लीजिए, आपकी कहानी ही मेरे लेने न लेने का कारण हो सकती है। अब शकुंतला एकदम से अड़ जाती है, वो कहती है, आपकी कहानी ही ये बात निश्चित करेगा कि मुझे ये कुत्ता लेना है या नहीं। निस्संदेह। अब मालती जो शकुंतला कहती है उसी में हाँ में हाँ मिलाकर कहती है, निस्संदेह। यदि ऐसी बात है तो सुनिए, पिछले महीने की बात है, हल्का जाड़ा पड़ रहा था, शुक्ल पक्ष की रात थी, चंद्र की शीतल किरणें पृथ्वी का सारा विषाद धो रही थी। अब किशोर एकदम से साहित्यिक काव्यमय भाषा में कहने लगता है कि पिछले महीने की बात है, हल्का जाड़ा पड़ रहा था, शुक्ल पक्ष की रात थी, चंद्र की शीतल किरणें पृथ्वी का सारा विषाद धो रही थी। इस कहानी में कविता भी है। अब शकुंतला एकदम आश्चर्यचकित होकर पूछती है, कुत्ते की कहानी कहने जा रहे हैं, इसमें भी कविता है?
या कविता में कहानी है। अब किशोर कहते हैं मैं तो फुल्ली काव्यमय हूँ, आप ये समझिए कि कविता में कहानी है। क्षमा कीजिए, मैं भूल ही गई थी कि मैं एक कवि से बात कर रही हूँ। अच्छा, फिर क्या हुआ? मैं टहलने के लिए एकांत स्थान में जा रहा था कि एक और यह कुत्ता पड़ा अपने जीवन की अंतिम सांसें छोड़ रहा था, मुझे करुण नेत्रों से देखकर। अब किशोर कहता है कि देखिए, उस दिन हल्का जाड़ा पड़ रहा था और मैं यूं टहल रहा था कि मैंने देखा एक एकांत स्थान में यह कुत्ता अपने जीवन की अंतिम सांसें छोड़ रहा था और करुण नेत्रों से वो मुझे देख भी रहा था। तब तो आप बड़े अच्छे हैं, आज यह कितनी अच्छी दशा में है। तो शकुंतला कुत्ते की ओर देखकर कहती है, अच्छा ऐसी बात है तो आप तो काफ़ी अच्छे हैं, आज देखिए कुत्ता कितनी अच्छी दशा में है। देखिए कितनी अच्छी दशा में है। जो शकुंतला कहती है वही उसकी सेविका मालती भी रिपीट करती है। मैं इसे उठा लाया, बहुत सेवा की, जो कुछ मेरे पास था मैंने इसे अच्छा करने में समाप्त कर दिया। अब यह कैसा गुलाब सा सुंदर और हृदय सा चंचल हो रहा है। अब देखो, मैंने अपनी पूरी कोशिश की, मैंने उसकी सेवा की, जो कुछ मेरे पास था मैंने इसे अच्छा करने में समाप्त कर दिया। अब देखो यह कैसे गुलाब सा सुंदर और हृदय सा चंचल हो रहा है। तो शकुंतला काफ़ी प्रशंसा के स्वर में कहती है, आपका परिश्रम सफल परिश्रम। यदि इस कुत्ते के मन में समझने की शक्ति है तो आप ही इसके ईश्वर हैं, जीवनदाता हैं। भाई आपका परिश्रम एकदम सफल परिश्रम। यदि इस कुत्ते में समझने की शक्ति होती तो वो समझ जाता कि आप ही उसके ईश्वर हैं, क्योंकि आपने ही इसका जीवन दान दिया है। ईश्वर तो एक बहुत बड़ी शक्ति है, मेरे हाथ तो मेरे जीवन के समान ही निर्बल हैं। मैं कर ही क्या सकता हूँ, केवल सेवा, केवल प्रेम। अब देखो ईश्वर तो एक बहुत बड़ी बात है भाई, मेरे हाथ तो मेरे जीवन के समान ही निर्बल है। अब किशोर काफ़ी विनम्रतापूर्वक कहता है कि मैं कर ही क्या सकता हूँ, केवल सेवा, केवल प्रेम। कविवर, मेरे लिए यही ईश्वरत्व है। और शकुंतला और मालती दोनों कहते हैं कि उनके लिए तो यही ईश्वरत्व है कि दूसरों की सेवा करना। उस दिन से यह Champak मेरे जीवन का सब कुछ हो गया। अब किशोर कहता है कि उस दिन से, जिस दिन से ये मुझे मिला, उस दिन से ये मेरे जीवन का सब कुछ हो गया। Champak, ओहो, नाम भी आपने कितना सुंदर रखा है, Champak, कितना सुंदर Champak. तो जो भी शकुंतला कहती है मालती रिपीट करती है, कितना सुंदर नाम है Champak.
प्यारा Champak, इसे देखते ही न जाने क्यों मेरे मन में यह नाम आ गया। शायद इसमें इतना सौंदर्य है। कुरूपता के काले भौरे को यह समीप नहीं आने देना चाहता। ये ये है ही इतना सुंदर कि इसे देखते ही मेरा हृदय कह उठा कि इसे Champak बुलाना चाहिए। सचमुच मैं जब टहलने जाता हूँ तो धूमकेतु की भांति मेरे पीछे इसकी रेखा होती है। मुझे भय होता है कि कहीं इसके पैर मैले न हो जाएं। अब देखिए, ये जब भी मैं घूमने जाता हूँ मेरे पीछे ये भागता हुआ आता है और उस समय ऐसा लगता है मानो धूमकेतु हो, और मुझे ये भय लगा रहता है कि इसके पैर कहीं मैले न हो जाएं। जब मैं भोजन करता हूँ मेरे समीप बैठकर मेरे झूठे भोजन की लालसा करता है। मुझे भय होता है कहीं कड़ी रोटी मुंह में पहुंचकर कष्ट न दे, इसलिए मैं स्वयं कड़ी रोटी खाकर इसके लिए कोमल हिस्सा छोड़ देता हूँ। अब किशोर के मन में इस Champak के प्रति इतनी अधिक भावना है कि वो स्वयं कड़ी रोटी खाता है, कुत्ते के लिए कोमल हिस्सा छोड़ देता है, क्योंकि उसे लगता है कहीं कड़ी रोटी मुंह में पहुंचकर कुत्ते को कष्ट न हो। जब मैं सोता हूँ तो यह मेरे पैरों के समीप आकर मेरे लिहाफ में छिपा रहता है। बहुत धीरे से मेरे पैरों पर अपना सिर रख देता है, मानो रात भर चरणों के समीप बैठकर मेरी आराधना करता रहता है। और जब मैं सोता हूँ, पता है ये Champak क्या करता है? मेरे पैरों पर अपना सिर रख देता है, मानो रात भर मेरे चरणों के समीप बैठता रहता है, बैठकर मानो मेरी आराधना कर रहा हो। मुझे तो भय होता है कहीं सोते में इसके मुख पर मेरा पैर ना पड़ जाए। जब मैं कविता करता हूँ तो इसके कोमल बालों पर हाथ रखकर। रेशम सी इस केश राशि में उलझा रहे मधुर जीवन, मेरे मन में यह तन हो, इस तन में ही हो मेरा मन। Champak को निहारते हुए, उसे सहलाते हुए किशोर गाता है। ये तो उसी Champak शीर्षक कविता की पंक्तियां हैं। फिर महाशय, जब यह Champak आपको इतना प्रिय है तो इसे बेचने की कल्पना तो बहुत ही कठिन है। आपको जब ये Champak इतना प्रिय है तो आप इसे बेच क्यों रहे हैं? इसे बेचकर आप कैसे जीवित रह सकते हैं? बहुत ही कठिन। हाँ, दिखता तो यही है, पर मुझे उसकी कल्पना ही नहीं, सत्यता का भी पालन करना है। अब किशोर कहते हैं, देखो मुझे केवल कल्पना में नहीं जीना है, मुझे सत्य का पालन भी करना है। कैसे? मैं इसकी सेवा कर चुका, अब यह अच्छा है, वसंत के समान उज्जवल और सुंदर, अब मुझे इसे विदा ही कर देना चाहिए। अब किशोर कहता है कि ये सच है कि मैं इसे बहुत प्यार करता हूँ, इससे इसके बिछुड़ जाने से मुझे काफ़ी दुख होगा, लेकिन मैंने इसकी सेवा कर ली है। अब ये वसंत के समान उज्जवल और सुंदर हो गया है, स्वस्थ हो गया है, मुझे इसे विदा कर देना चाहिए।
मैं नहीं समझ सकी। अब शकुंतला कहती है मैं तो कुछ नहीं समझ सकी। इतनी लंबी कहानी कहने पर भी नहीं समझ सकी। मेरा प्रेम दुख और वेदना का बंधु है। इस संसार में जहाँ दुख और वेदना का अथाह सागर है, वहाँ ऐसे प्रेम की अधिक आवश्यकता है। अब किशोर कहते हैं कि इतनी लंबी कहानी कहने पर भी आप नहीं समझ सकी। मेरा प्रेम दुख और वेदना का बंधु है। इस संसार में जहाँ भी दुख और वेदना का अथाह सागर है, वहाँ ऐसे प्रेम की आवश्यकता है। पर इससे और Champak से क्या संबंध है? अब शकुंतला कवि किशोर की बातों को समझ नहीं पाती। तो किशोर लंबी सांस लेकर कहता है, मैं केवल उसी को प्यार करना चाहता हूँ जिसका साथ देने में सबको आपत्ति है। उसी का साथी मैं बनना चाहता हूँ जिसकी सांस में हवा के स्थान में वेदना है। उसी के समीप रहकर मैं उसकी सेवा करना चाहता हूँ। अब Champak दुखी नहीं है, उसकी करुणाजनक परिस्थिति अब निकल गई, अब वह सुखी है। अब किशोर बात की ओर आता है कि देखो, मैं उसी का साथ देना चाहता हूँ जो आपत्ति में है, यानी कि जो करुणाजनक स्थिति में है, मैं उसकी सेवा करना चाहता हूँ। लेकिन Champak अभी क्या है, Champak ने उस स्थिति को पार कर ली है, अब वह सुखी है, अतः Champak को अब मेरी ज़रूरत नहीं है। तो शकुंतला पूछती है, तो उसे बेच डालने से लाभ, आपको क्या लाभ होगा इसे बेचने से? बहुत लाभ है। इसके साथ रहने के कारण मेरे जीवन का बहुत सा समय अब इसकी सेवा में नहीं, इसके लाड़ प्यार में निकल जाता है। इससे मैं अन्य पीड़ितों की सहायता नहीं कर सकता। लाड़ प्यार तो समय कुसमय सभी भी कर सकते हैं। उस दिन यह Champak रास्ते में घायल था, मैं इसके दुख को नहीं देख सका, ले आया। एक महीने की सेवा से यह अच्छा हो गया। अब इसे छोड़ देना पड़ेगा, किसी दूसरे दुखी की खोज करनी होगी, अब उसकी सेवा करूँगा। अब देखिए, किशोर पते की बात कहता है कि मैं उसकी सेवा करना चाहता हूँ जो दुखी है। Champak उस समय दुखी था, घायल था, मरणासन्न था, कातर नेत्रों से वो उसने मुझे देखा और मैं उसे उठा लाया, उसकी सेवा की, और अभी तो वह एकदम सुखी है। तो अब क्या है, अब जो Champak मेरे पास है तो मैं केवल उसे लाड़ प्यार में ही अपना समय बिताता हूँ। लाड़ प्यार तो समय कुसमय सभी कर सकते हैं, लेकिन दूसरे लोग जो दुखी हैं, जिसको मेरी सेवा की ज़रूरत हो सकती है, उसे मैं नहीं देख पा रहा हूँ, क्योंकि मैं Champak के लाड़ प्यार में ही मग्न हूँ। इसलिए मैं Champak को बेच देना चाहता हूँ। पर इससे आपको वेदना ना होगी? अब शकुंतला पूछती है, आप, आपको दुख तो होता होगा इससे?
यही मेरा जीवन है। दूसरों की वेदना मैं अपने जीवन में रख कर उसे सुखी कर देना चाहता हूँ। लोग कहते हैं मेरा जीवन एक करुण गान है, पर उस करुण गान का सबसे मीठा स्वर है यह Champak. इसे भी अब दूर कर किसी दूसरे मीठे स्वर की खोज करना होगा। गंभीर मुद्रा में किशोर कहता है। देखो, किशोर एक अलग तरह का कवि है जो चाहता है कि दूसरों की करुणा, दूसरों के दुख में सहभागी हो। आप वास्तव में कवि हैं और जीवन के महान कवि हैं, शकुंतला विस्मित होकर कहती है। सचमुच तो मालती भी हाँ में हाँ मिलाती है। मैं अपनी प्रशंसा नहीं सुनना चाहता, आप मेरे Champak को लेंगी? आपकी कहानी से तो Champak का मूल्य बहुत बढ़ गया, अब तो मैं अवश्य लूँगी। देखिए, शकुंतला ने शुरुआत में कहा था आपकी कहानी पर निर्भर करता है कि मैं ये कुत्ते को लूँ या न लूँ। अब जब मैंने कहानी सुन ली है तो Champak का मूल्य बहुत बढ़ गया है, अब तो मैं इसे अवश्य लूँगी। तो गंभीर स्वर में किशोर कहता है, कई खरीदने वाले आए पर मैंने उन्हें न दिया, यद्यपि वे इसकी बड़ी ऊंची कीमत लगा रहे थे। मैंने सोचा किसी ऐसे व्यक्ति को दूं जो Champak का मूल्य समझे। आपके हृदय ने मेरे Champak को पहचाना है। मुझे लाभ ही क्या होता यदि ऊंची कीमत देकर वे लोग मेरे Champak को दुख से रखते या उस प्रकार न रखते जिस प्रकार मैं चाहता हूँ। Champak की संभवतः फिर पहले जैसी दशा हो जाती। मुझे कीमत प्यारी नहीं है, मुझे अपनी चीज़ प्यारी है, वह भी बेची जाने वाली। आप मेरा आशय समझ रही हैं? तो किशोर गंभीरतापूर्वक कहता है कि कई लोग इसे खरीदने आए, लेकिन मैं नहीं चाहता कि बड़ी कीमत लेकर इसे बेच दूं और ऐसे लोगों के पास Champak चला जाए जो इसे दुखी रखे। मैं तो चाहता हूं किसी ऐसे व्यक्ति को दूं जो इसे काफ़ी प्यार करें। हाँ हाँ, मैं आपके हृदय को समझ रही हूँ, दीजिए यह Champak मुझे दीजिए। मालती की ओर देख कर कहती है, मालती उठा लो यह प्यारा Champak, इसे हम लोग काफ़ी प्यार से रखेंगे। मैं कवि के समान तो शायद प्यार न कर सकूं, पर तो शकुंतला मालती को कहती है उठा लो Champak को, हम इसे काफ़ी प्यार से रखेंगे, लेकिन मुझे शंका है कवि के समान तो मैं उतना प्यार तो शायद नहीं कर सकूंगी। नहीं, आप मेरे ही समान मुझसे अधिक प्यार कर सकेंगी। आपके पास स्त्री हृदय है जिसमें करुणा अमृत बनकर बहा करती है। अब किशोर कहता है कि इसमें कोई शंका नहीं है कि आप मुझसे ज़्यादा इसे प्यार करेंगी, क्योंकि आपके पास तो स्त्री हृदय है, करुणा तो नेचुरली उसमें अमृत बनकर बहता है।
तो शकुंतला लज्जित होकर कहती है, धन्यवाद, कितना सुंदर है यह। माथे में सफ़ेद चिन्ह है, जैसे प्रकृति ने इसे तिलक लगा दिया हो। कोमल शरीर जैसे कपास की राशि हो, कितना कोमल है, जैसे कॉटन हो, कपास की राशि हो। और सिर पर देखो, माथे पर देखो, सफ़ेद चिन्ह है, मानो प्रकृति ने इसे तिलक लगा दिया हो। इसके पैर भी कैसे सफ़ेद हैं, जैसे सुधा इसके चरणों को चूम रही है। बाल इतने बढ़ रहे हैं, मानो वे आपसे बातें करने के लिए समीप आना चाहते हैं। अब Champak का वर्णन शकुंतला और किशोर दोनों करते हैं, Champak के सौंदर्य का वर्णन। अच्छा, मैं इसका कितना मूल्य दे दूं? आप जितना चाहें, मुझे मूल्य की आवश्यकता नहीं। मैं अपने अमूल्य Champak को उपहार स्वरूप आपको दे देता, पर मुझे दुखियों की सेवा करने के लिए पैसों की आवश्यकता पड़ती है। यह रूखा संसार हृदय की कोमल भावनाओं को प्रमाणित करने के लिए रुपयों का मापदंड चाहता है। अब किशोर कहता है, वैसे मेरा मन तो करता है कि मैं उपहार स्वरूप आपको Champak को दे दूं, क्योंकि मेरा मन कहता है कि आप इसे काफ़ी अच्छे से रखेंगी, लेकिन क्या है, दूसरे दुखियों की सेवा करने के लिए मुझे पैसों की ज़रूरत है, इसलिए कुछ तो आपको मूल्य चुकाना होगा। तब मैं अधिक से अधिक दूं, जैसी इच्छा। आपका शुभ नाम? मेरा नाम शकुंतला है, पर नाम से क्या? क्यों नहीं, मेरे Champak की रक्षा करने वाली का नाम धर्म से भी अधिक पवित्र है। वह नाम ईश्वर के नाम के साथ लिया जा सकता है। तो काफ़ी फिलोसॉफिकल होकर थोड़ा ज़्यादा ही बोल देते हैं किशोर। वो कहते हैं कि मेरे Champak की रक्षा करने वाली का नाम धर्म से भी अधिक पवित्र है, ईश्वर के नाम के साथ उसे रखा जा सकता है। तो शकुंतला मुस्कुरा कर कहती है, आप तो उस पर कविता भी लिख सकते हैं। लीजिए ये सौ रुपये, मालती ले चलो Champak को, मैं जाऊं, नमस्ते। अब, अब सौ रुपये कीमत चुकाकर शकुंतला Champak को खरीद लेती है और मालती से कहती है Champak को ले आओ। दोनों उठ खड़ी होती हैं। आप जा रही हैं, ठहरिए एक मिनट, मैं अपने Champak को देख लूं, उसे एक बार चूम लूं। तो किशोर काफ़ी विचलित हो जाता है क्योंकि उसका Champak उसे छोड़कर जाने वाला है। तो वो कहता है कि ठहरिए एक मिनट, मैं Champak को ज़रा देख लूं, उसे एक बार चूम लूं। तो शकुंतला प्रसन्नता से कहती है, एक नहीं अनेक बार, मालती कविवर को Champak दे दो। किशोर मालती से लेकर Champak को हृदय से लगाकर चूमता है। करुणार्द्र नयनों से मालती को देते हुए Champak को फिर एक बार हृदय से लगाकर आंखें बंद कर लेता है। Champak को सामने करते हुए उसे मूर्छा सी आ रही है। वो एकदम से ऐसा लगता है उसे चक्कर सा आ जाता है, मतलब कि Champak से बिछुड़ने का भय, दुख उसके मन में इतना अधिक है कि उसे लगता है कि वो अभी गिर पड़ेगा।
मेरे घायल होने वाले Champak, तुम कहाँ जा रहे हो? तुम्हारा पैर अच्छा हो गया, जाओ सुख से रहो। मेरे Champak, तुम्हें फिर एक बार वही गीत सुना दूँ। तो Champak के जाने से पहले किशोर वो कविता सुनाता है, वो गीत सुनाता है जो उसने अपने Champak पर लिखा था। रेशम सी इस केश राशि में उलझा रहे मधुर जीवन, पर, पर अब तो तुम जा रहे हो, मेरा जीवन तुमसे बहुत उलझा रहेगा। मेरा क्या, जाओ मेरे Champak. शकुंतला और मालती किशोर को अनिमेष देख रही हैं। किशोर Champak को मालती के हाथों में रखता है। तो शकुंतला भी काफ़ी करुणार्ध होकर, दुखी होकर कहती है, कविवर, आपका यह प्रेम देखकर मुझे वेदना हो रही है। नहीं नहीं, यह तो Champak की प्रशंसा है। अच्छा, अब आप जा सकती हैं, धन्यवाद, नमस्ते। शकुंतला और मालती Champak को लेकर धीरे धीरे जाती हैं। जब तक Champak दिखाई पड़ता है, किशोर अनिमेष नेत्रों से उसे देखता रहता है। दृष्टि से ओझल होने पर गहरी सांस लेता है, मुद्रा में वेदना। अब इसके बाकी भाग का आस्वादन हम बाद में करेंगे। फिलहाल नमस्ते, जुड़े रहिए, मस्त रहिए।